ना समझोगे तुम मिट जाओगे ऐ हिंदोस्तान वालों तुम्हारी दास्तान तक भी ना होगी दास्तानों में आज मैं अपने सिक्ट की तरफ से अपने पाक आर्मी को ये यकीन दिलाता हूँ कि अगर इंडिया ने पाकिस्तान पर हमला करने की जुरत की तो सरी सिक्ट अपने पाक आर्मी के शाना भुशाना होगी और इंडिया वालों मैं तुम्हें ये बता देना चाहता हूँ और माख बाप भाप होता है और माँ को चाहिए कि बाप के अंडर रहे और बाप से डरती रहे अगर ज़ुरूरत पड़े तो से लीचिर के साथ एर्ड बजाएंगे और ये गलम ये हम उठा के फेस्ट देंगे और हम फिर ये उठाएंगे और तुम्हें वो जवाब देंगे कि निफ्ट नाबूत हो जाओगे पाकिस्तान की तरफ अगर कोई मैली आंख से देखेगा तो हमने उसकी आंखे नकाल देनी हैं पाकिस्तान जिन्दाबा पाकिस्तान पहिंदाबा खालिस्तानी आतंकी के साथ नवजूद सिंग सिध्धू की इस तस्वीर पर विवाद हो गया है सिध्धू के साथ नेली पगड़ी में मौजूद ये शक्स खालिस्तानी आतंकी गोपाल सिंग चावला है पाकिस्तान में कल करतारपूर कोरिडोर के शिलान्यास के दोरान गोपाल सिंग चावला मौजूद था अकाली दल के नेता मजिंदर सिंग सिर्सा ने ट्वीट कर दावा किया कि ये उसी वक्त की तस्वीरें हैं जिसे गोपाल सिंग चावला ने अपने फेस्बुक पर पोस्ट किया है गोपाल सिंग चावला को हाफिज सईद का करीबी माना जाता है दोनों की मुलाकात की तस्वीरें भी आ चुकी है ऐसे में सिध्धू की ताजा तस्वीर को मुद्दा बनाते हुए अकाली दल ने सिध्धू के स्तीफिक ही मांग की है गोपाल सिंग चावला जो हाफिस सईद का करीबी है उसके साथ नवजोद सिंग सिध्धू की तस्वीर है क्या कैट्टेन साहब अपने मंतरी लापरवाह मंतरी को बरखास्त करेंगे गोपाल जिंग चावला कोरिडोर के शिलान्यास के मौके पर पाकिस्तान के आर्मी चीफ से भी मिला था पाकिस्तान में सेना और आतंकियों का नापाख गट बंदन जग जाहिर है पंजाब में खालिस्तान के आतंक को जिन्दा करने की साज़श की भी खबरे हैं इसे बीच खालिस्तानी आतंकी के साथ सिध्धू के इस तस्वीर पर विवाद तैह है पाकिस्तान के आर्मी चीफ के साथ गले मिलकर सिध्धू पहले ही विवाद में फसे थे अब खालिस्तानी आतंकी के साथ तस्वीर सिध्धू और कॉंग्रिस की मुश्किलें बढ़ा सकती है